हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, जो अभी अभी आपका DELHI DISTRICT COURT का paper हुआ है, यानी DDC group C का जो भी आपका paper हुआ है, काफ़ी आसान ये paper आ गया, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान paper आ गया है। तो दोस्तों, ये आपका दूसरी शिफ्ट का paper था। पहली शिफ्ट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आपको पहली शिफ्ट का paper देखना है, पहली पाली का paper देखना है, तो दोस्तों ये second shift का paper है। काफ़ी आसान ये paper आया है आपका। जल्दी से सारे उत्तर देख लेते हैं, जीके के, गणित के, इंग्लिश के, हिंदी के, सभी उत्तर को देख लेते हैं फटाफट। हंड्रेड परसेंट रियल सवाल लेकर आया हूँ जो भी बच्चों ने मुझे बताए। देख लेते हैं गाइस, एक एक सवालों को देख लेते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, दो हज़ार इक्कीस में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, ये नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल एग्जामेटिक स्टडी पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते हैं गाइस, पहला सवाल क्या पूछा गया आपकी दूसरी शिफ्ट में, जो आपका DDC का paper हुआ है, दूसरी शिफ्ट में क्या सवाल पूछा गया। पहला सवाल आपके सामने है, अमजद अली खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो गाइस ये आपका है सरोद वादक से। देख लेते हैं अगला सवाल, काफ़ी आसान सवाल था। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर को क्या कहा जाता है? तो गाइस ये कहा जाता है इंदिरा गांधी नहर। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत और किस देश के बीच इंद्र युद्ध अभ्यास का आयोजन किया जा रहा है? तो गाइस ये किया जा रहा है भारत और रूस के बीच में, यानी रसिया इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। सभी प्यारे बच्चे ध्यान से देखेंगे आप, अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे। एक सवाल ये भी पूछा गया, Bharat world press freedom index दो हज़ार बीस में कितने स्थान पर है? तो गाइस ये आपका एक सौ बयालीसवें स्थान पर, वन फोर्टी टू इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद कर रहा हूँ सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर रहे होंगे, मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए एक सरकारी नौकरी लेने के लिए। तो दोस्तों नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत में चरमपंथी आंदोलन के जनक कौन थे? तो गाइस इनका नाम था बाल गंगाधर तिलक। देख लेते हैं अगला सवाल, ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किसने किया था? तो गाइस ये किया था नरिंदर कंपनी ने। देख लेते हैं अगला सवाल, एक सवाल ये भी पूछा गया, बाण भट्ट किस सम्राट के दरबारी कवि थे? तो गाइस ये आपके हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। देख लेते अगला सवाल, वायु का वेग, वायु का वेग किसके द्वारा नापा जाता है? तो गाइस ये मापा जाता है एनीमोमीटर के द्वारा। देख लेते अगला प्यारा सवाल। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, अहमदाबाद स्थित अभय घाट किसका समाधि स्थल है? तो गाइस ये किसका समाधि स्थल है? ये आपका मोरारजी देसाई का एक समाधि स्थल है। देख लेते हैं अगला सवाल। दोस्तों पेपर बहुत इजी था, आराम से आपका सिलेक्शन होगा अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया। देख लेते हैं अगला सवाल, किसने एक्सरे किरणों का आविष्कार किया? एक्सरे जो किरणें होती हैं इनका आविष्कार किसने किया था? विलहेल्म कोनार्ड रोंटजन ने। कब? अठारह सौ पिचा-, अठारह सौ पिचानवे में। देख लेते हैं गाइस अगला सवाल। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, इजराइल की राजधानी क्या है? तो गाइस इजराइल की राजधानी है जेरूसलम। देख लेते अगला प्यारा सवाल। सभी प्यारे बच्चे वीडियो को ध्यान से देखेंगे। एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? तो गाइस इनका नाम है गुन्नार मिर्डल। गुन्नार मिर्डल इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, तो गाइस ये अंग्रेजी का सवाल पूछा गया, इसको कैसे करना था? आपको बताना है कि यहाँ पर ये खाली स्थान में क्या आएगा। दोस्तों आपको बात याद रखनी है, आपको सेंटेंस पूरा पढ़ना है। His success in the competitive examination gave him a major dash career. जब भी आपके करियर से रिलेटेड कोई वर्ड आता है करियर, तो उस केस में हमेशा ना तो ब्रेकडाउन आएगा, ना ब्रेकअप आएगा, ना ब्रेकआउट आएगा। जब किसी को कोई सफलता मिलती है उसके ज़िंदगी बदल जाती है या उसका करियर सुधर जाता है, इस केस में आपको ब्रेक थ्रू लगाना है। सेकंड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। ठीक है गाइस, इस तरीके से आप लोग ये सवाल कर सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला प्यारा सवाल देख लेते हैं। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, इसको कैसे करना था? आपको इसमें बताना है कि कहाँ पर आपकी ग्रामर में गलती है, ग्रामेटिकल मिस्टेक आपको बतानी है। तो दोस्तों यहाँ पर पढ़ने से क्या पता चल रहा है, ये आपका ठीक है, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है, ये आपका ठीक है, नथिंग could be ये भी ठीक है आपका, लेकिन इसमें गलती किस चीज़ में है, ये भी आपका ठीक है। गलती किस में है? क्योंकि दोस्तों जो भी आपका फ्रेज होता है एज फार एज ये होता है, लेकिन यहाँ पर दिया गया एज फार दी, ये गलत हो गया। यानी जो बच्चा सेकंड ऑप्शन मार के आ गया इसी में आपकी गलती थी। सेकंड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते गाइस, अगला प्यारा सवाल देख लेते हैं। बहुत बेहतरीन तरीके से सभी बच्चे देख लेंगे।
एक सवाल ये भी पूछा गया दोस्तों, इसमें बताना था आपको एंटोनिम, यानी इसका, इसका उल्टा बताना था। बेनिवोलेंट, बेनिवोलेंट का मतलब होता है जो मैत्रीपूर्ण होता है, यानी सबसे दोस्ती कर लेता है, फ्रेंडली होता है। तो लेकिन फ्रेंडली का उल्टा क्या होगा? दुश्मन होगा। फ्रेंडली का उल्टा क्या होगा? दुश-, दुश्मन होगा। तो जो आपको चोट पहुंचा दे, जो आपको कोई क्षतिग्रस्त कर दे, ये आपका ठीक होगा इसके अकॉर्डिंग। इसमें कोई मिस्टेक नहीं है आपके पहले में, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं। तो दोस्तों यही आपका राइट आंसर हो जाएगा जो बच्चा चौथा ऑप्शन मार के आया, क्योंकि दोस्तों दोस्ती का उल्टा होगा जो आपको नुकसान पहुंचा दे, इसमें आपको उल्टा बताना था। चौथा ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों आपका कुछ नहीं जाएगा वीडियो को लाइक करने में, और सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए आप नीचे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे फटाफट। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों ये आपका गणित का सवाल पूछा गया, बहुत आसान सवाल था। एक आयत है, एक रेक्टेंगल है, एक रेक्टेंगल की लंबाई में यानी आयत की लंबाई में 10% की वृद्धि होती है। कितने प्रतिशत की वृद्धि होती है? कितने प्रतिशत की वृद्धि होती है? 10% की। ठीक है गाइस, चौड़ाई में 10% की कमी होती है। क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी ये आपको बताना है। आपकी ये लंबाई होगी, ये चौड़ाई होगी। ठीक है गाइस, पहले अगर ये 10 थी लेकिन अब बढ़ गई, 10% की वृद्धि होगी, 10 से 11 हो गई। यहाँ पर आपकी चौड़ाई पहले 10 थी, अब आपकी 10% कम हो गई यानी 9 हो गई। तो दोस्तों इनकी गुणा करने पर आपका पुराने वाला क्षेत्रफल आएगा, 10 में 10 की गुणा करोगे 100 आएगा, 11 में 9 की गुणा करोगे 99 आएगा। तो दोस्तों ये तो आपका पुराने वाला, ये आपका नए वाला। तो दोस्तों यहाँ से आपको वृद्धि या कमी की प्रतिशत निकालनी है। क्या करेंगे, बाद वाले में से, नए वाले में से पुराने वाला घटा देंगे और पुराने वाला नीचे रख के गुणा कर देंगे 100 से, क्योंकि प्रतिशत हमें निकालनी है। तो गाइस यही तरीका आपको इसमें अपनाना है। दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी और यहाँ पर क्या होगा, माइनस के एक आ जाएगा, एक प्रतिशत। माइनस के एक प्रतिशत का मतलब है कि एक प्रतिशत की इसमें घटोतरी होगी, एक प्रतिशत आपका क्षेत्रफल घट जाएगा। तो दोस्तों एक परसेंट इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा, आपके क्षेत्रफल में एक प्रतिशत की कमी आ जाएगी। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला प्यारा सवाल देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सवाल ये भी पूछा गया, ये भी बढ़िया सवाल था। कैसे करना था, 100 से कम की सभी विषम संख्याओं का औसत ज्ञात करिए। विषम संख्या कौन सी होती है, ओड संख्या, जो कि दो से भाग नहीं होती। सौ से कम की बात कर रहा है, यानी सबसे आखिरी में तो आएगा निन्यानवे, उसके बाद में ऐसे चलेगा एक तीन पाँच और ऐसे चल चल के निन्यानवे तक जाएगा। इनका औसत बताना क्या करेंगे, पहली संख्या को आखिरी संख्या को जोड़ेंगे, ये दो से भाग कर देंगे इनको, यानी सौ बटे दो। तो दोस्तों ये निकल के आएगा पचास, फिफ्टी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। दोस्तों एक छोटी सी बात बोल रहा हूँ, अपना भविष्य बनाना है सब्सक्राइब करके जरूर जाना। चाहे कोई भी प्यारे बच्चे, जो भी लड़का है लड़की है, प्यारे प्यारे बच्चे हैं, सब्सक्राइब कर लेंगे नीचे लाल कलर का बटन और वीडियो को लाइक कर लेंगे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल ये भी बेहतरीन पूछा गया, कैसे करना था। तीन व्यक्तियों की वर्तमान आयु का अनुपात दिया गया है, आठ साल पहले उनकी उम्र का योग छप्पन था, उनकी वर्तमान उम्र ज्ञात करिए, ये बताना था आपको। कैसे करेंगे दोस्तों, बहुत आसान तरीका मैं आपको बता रहा हूं। देखो इनकी आठ साल पहले उम्र का जोड़ है छप्पन और दोस्तों ये भी इनकी उम्र है, ठीक है, ये भी इनकी उम्र है। तो क्या करेंगे, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और नौ बीस, तो बीस, बीस यहाँ पर रख देंगे। इस बात से क्या पता चला दोस्तों, एक, एक चीज़ यहाँ पर देख लेते हैं, आप नोट कर सकते हो एक चीज़, ये छप्पन दिया गया है आठ के बराबर, आठ साल पहले की आठ के बराबर छप्पन दिया गया है, एक की वैल्यू आ जाएगी आठ सती छप्पन, यानी आपको इनकी उम्र बतानी है चार अनुपात सात अनुपात नौ, ये आपका अनुपात दिया गया है। इसको उम्र में बदलने के लिए क्या करेंगे, सात से गुणा कर देंगे, यह आएगा सात चौक अट्ठाईस, सात सत्ते उनचास, सात नम तिरसठ। तो दोस्तों ये उम्र आ जाएगी इन तीनों की, इन तीनों व्यक्तियों की उम्र आ जाएगी अट्ठाईस, उनचास और तिरसठ। आप लोग इस शॉर्ट ट्रिक से ये सवाल आराम से कर सकते थे, आप यहाँ पर एक मिनट के अंदर ये सवाल कर सकते थे। ठीक है गाइस, आगे बढ़ लेते हैं और भी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल यहाँ पर मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, दो हज़ार इक्कीस में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, तो दोस्तों ये नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल एग्जामेटिक स्टडी पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच. मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले पेपर के लिए आपको best of luck. Thank you so much, धन्यवाद।